Hello and hi, welcome to the Chronicles YouTube platform. My name is Alok Singh and today we are going to cover a topic that is related to Bhakti movement. दोस्तों, क्रॉनिकल्स के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आपका एक वार्म welcome है। मेरा नाम है आलोक सिंह और आज हम एक नया टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड है। अब इस टॉपिक को शुरू करने से पहले एक डायलेक्टिकल प्रोसेस बनाते हैं कि आखिर इस टॉपिक को हम पढ़ क्यों रहे हैं। सोक्रेटिस एक ग्रीक फिलोसोफर्स थे, उनका कहना था अगर किसी के किसी चीज के बारे में अगर आपको नॉलेज गेन करनी है तो उसके बारे में क्वेश्चन कीजिए, प्रश्न कीजिए, तभी आपको उसका सॉल्यूशन मिलेगा और सॉल्यूशन खुद से ही मिलेगा, आपके अंदर से ही वो आंसर आएगा कि आखिर इस प्रश्न का जो है आंसर क्या है। और ये एक बेस्ट मेथड होता है नॉलेज को गेन करने का। तो आज का भक्ति मूवमेंट में हम इसी पर्सपेक्टिव से बिगिन करते हैं कि आखिर इस टॉपिक को हम पढ़ क्यों रहे हैं, इसका रेलेवेंस क्या है। तो इसका रेलेवेंस हम तीन इंपॉर्टेंट पिलर्स में डिवाइड करते हैं। एक तो सबसे पहला है कि ये एग्जाम रेलेवेंट टॉपिक है। हम Upsc, स्टेट pcs या और भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन जैसे CUET या एसएससी जैसे एग्जामिनेशंस को प्रिपेयर करते हैं। तो भक्ति मूवमेंट का जो टॉपिक है ये आपकी मेडिवल हिस्ट्री से डील करता है और ये क्वाइट इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट है। इससे questions quite complex, quite factual पूछे जाते हैं, तो ये एग्जाम के पर्सपेक्टिव से बहुत ही इंपॉर्टेंट और रेलेवेंट हो जाता है। बिसाइड्स that, अगर आपको आज के टाइम पे, कंटेम्प्रेरी टाइम पे अगर इंडियन सोसाइटी को समझना है तो दो पर्सपेक्टिव को समझना बहुत ही जरूरी है। भारतीय समाज को आप तभी समझ सकते हैं कि अगर आपके अंदर में जो है जाति प्रथा से लेके अंडरस्टैंडिंग है कि इंडिया में कास्ट सिस्टम कैसे रन करता है। बिसाइड्स that, India में इंडिया को जो है ऐसे क्रैडल ऑफ सिविलाइजेशन बो, बोला जाता है। यहाँ पे भांति भांति तरह के जो है रिलीजन्स का डेवलपमेंट हुआ, हिंदुइज्म, बुद्धिज्म, जैनिज्म और बाद में क्रिश्चियनिटी और इस्लाम जैसे रिलीजन भी इंडिया में आए। तो अगर इंडियन सोसाइटी को और अच्छे से समझना है तो आपको इनकी रिलीजियस you know background को समझना बहुत ही जरूरी है, राइट। तो इसी पर्सपेक्टिव में हम जो है इस भक्ति मूवमेंट को शुरू कर रहे हैं। एंड बिसाइड्स that, जो तीसरा इंपॉर्टेंट पिलर है भक्ति मूवमेंट को पढ़ने का, वो किसी डिसिप्लिन या किसी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए नहीं, रेदर हमारे और आपके लिए। और वो है क्या, हमारे माइंड में ऑन अ रेगुलर बेसिस जो है फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस आते हैं। हम अपने आप से क्वेश्चन करते हैं कि मेरा एग्जिस्टेंस इस धरती पे क्यों है, हमारा और भगवान का क्या रिलेशन है, आखिर भगवान है या नहीं है, और है तो किस फॉर्म में है। ये सारे क्वेश्चंस हमारे माइंड में आते रहते हैं। आप इस चीज से एग्री करेंगे, राइट। और ऐसे ही questions on a regular basis हर एक सेंचुरीज में, हजारों साल पहले भी जो इंडियन सोसाइटी में लोग रह रहे थे या वर्ल्ड के किसी भी कोने में जो ह्यूमन सिविलाइजेशन रह रही थी, उनके माइंड में ऐसे क्वेश्चंस आते रहते हैं कि आखिर ईश्वर कौन है, उसके साथ क्या रिलेशन है। तो कुछ हजारों सालों पहले भी जब हमारी वैदिक सोसाइटी का डेवलपमेंट हुआ तो हमारे ऋषि मुनियों ने जो है अपनी तपस्या से, अपनी नॉलेज से जो है बहुत सारे रिच कंपाइलेशन किए। जैसे वेदों का कंपाइलेशन किया गया, उपनिषद कंपाइल किए गए, पुराण बनाए गए, जिसमें सोसाइटी में क्या ऑर्डर होना चाहिए, ईश्वर कौन है, व्यक्ति और ईश्वर के बीच में क्या रिलेशन है, ऐसी सारी डेवलपमेंट्स हुई। तो इन चीजों को समझने के लिए एक ब्रीफ पर्सपेक्टिव से हमें जो है इस भक्ति मूवमेंट को समझना बहुत ही जरूरी है।
ये मूवमेंट जो है अराउंड थाउजेंड ईयर्स चला था, एक हजार सालों तक चला था। भक्ति मूवमेंट की शुरुआत जो है इंडियन लैंडमार्क्स पे सेवन सेंचुरी से लेके सेवनटीन सेंचुरी तक चली थी। ये मेडिवल हिस्ट्री के टाइम पीरियड में अराउंड एक हजार सालों तक ये आंदोलन चला था। और इसको मूवमेंट या आंदोलन क्यों कहा जाता है, सबसे पहले तो हमें ये समझने की जरूरत है। हमारा धर्म जो है या हिंदुइज्म मोर स्पेसिफिक अगर हम बोले तो फ्रॉम the time immemorial है, राइट। जब से मानव सभ्यता की शुरुआत हुई तब से ही सनातन धर्म चला आ रहा है। बाद में इसको हमने वैदिक सोसाइटी या वैदिक रिलीजन बोला या फिर हिंदुइज्म बोला। तो ऐसी क्या कंडीशंस डेवलप हुई होंगी जिसकी वजह से एक आंदोलन शुरू हुआ, एक मूवमेंट शुरू हुआ, that is Bhakti movement. कुछ चैलेंजेस रहे होंगे रिलीजन में, हिंदुइज्म में, राइट। कुछ ऐसे चैलेंजेस हमारे रिलीजन ने फेस किया होगा जिसकी वजह से जो है इस मेडिवल टाइम पीरियड में कुछ मूवमेंट you know generate हुआ। लोगों में जो क्वेश्चन मार्क उठा होगा, लोगों में प्रश्न चिन्ह उठा होगा कि जो हम रिलीजन फॉलो करते हैं वो सही है या नहीं है। समाज का कुछ ऐसा वर्ग होगा जो शायद इससे एक्सक्लूड किया गया होगा या दूर रखा गया होगा, जिसके माइंड में एक क्वेश्चन मार्क शायद आया होगा कि क्या हमारा संबंध ईश्वर से है या है या नहीं है। तो उसी बैकग्राउंड में कुछ इंडिया के लैंडमार्क्स पे इंपॉर्टेंट सेंट्स आते हैं जो अपनी इंडिविजुअल फिलोसफीज उपनिषद को पढ़ के देते हैं और बहुत सारी ऐसे रिलीजियस कंपाइलेशंस करते हैं जो लोगों के बीच में एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करता है कि उनका संबंध ईश्वर से क्या है, सोसाइटी में क्या मोरल ऑर्डर होना चाहिए। ये सारी डेवलपमेंट जो है हम भक्ति मूवमेंट में पढ़ेंगे, राइट। अब ये टॉपिक जो है करीब भक्ति मूवमेंट का जो ये आंदोलन है अराउंड एक हजार सालों तक चला था और इसमें डिफरेंट पर्सनालिटीज ने डिफरेंट डिफरेंट कॉन्ट्रीब्यूशंस दिए थे। तो ये topic quite large and wide हो जाता है और इस टॉपिक के साथ जस्टिफिकेशन करने के लिए क्वाइट रेलेवेंट है कि इसको जो है हम कंपार्टमेंटलाइज करके पढ़ें। यानी इस टॉपिक को हमने अराउंड चार पार्टों में, चार पार्ट्स में डिवाइड किया है। आज हम इसी टॉपिक का जो है पार्ट वन डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसमें आपको एक मैक्रो पर्सपेक्टिव हम देंगे कि आखिर भक्ति मूवमेंट है क्या, भक्ति मूवमेंट से हम क्या समझते हैं, क्या फैक्टर्स थे जिसकी वजह से जो है ये भक्ति मूवमेंट शुरू हुआ, बैकग्राउंड में क्या डेवलपमेंट थी, क्या लैकुनास थे जिसकी वजह से भक्ति मूवमेंट शुरू हुआ और इसका इंपैक्ट क्या था सोसाइटी पे। जब ये भक्ति मूवमेंट शुरू हुआ तो इन जो सेंट्स थे, जो भी ये सेंट्स या जो भी रिलीजियस गुरुज थे, इन्होंने सोसाइटी में क्या कमेंट्रीज दी या इनके द्वारा सोसाइटी में क्या चेंजेस लाए, क्या इंपैक्ट हुआ, वो हम इस, इस टॉपिक में डील करेंगे। एंड बियॉन्ड that हम ये देखेंगे कि आखिर ये भक्ति मूवमेंट की शुरुआत क्यों हुई, कहाँ पे हुई, किस ज्योग्राफिकल लोकेशन से जो है भक्ति मूवमेंट का शुरू हुआ, क्या इंडिया सारे इंडियन लैंडमार्क्स पे at a time Bhakti movement origin हुई या किसी एक स्पेसिफिक ज्योग्राफिकल लोकेशन से जो है इसकी बिगनिंग शुरू हुई और कैसे जो है आइडियाज का एक्सचेंज हुआ। तो आज के हमारे टॉपिक में हम इन्हीं तीन इंपॉर्टेंट पिलर्स पर डील करेंगे कि क्या फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल से भक्ति मूवमेंट से, भक्ति मूवमेंट क्या है, किस ज्योग्राफिकल लोकेशन से शुरू हुई, और एक मैक्रो एनालिसिस इन पूरे पर्सनालिटीज का देंगे जो कि हम लेटर पार्ट अपने सबसेक्वेंट पार्ट टू, पार्ट थ्री और पार्ट फोर में उन सेंट्स को इंडिविजुअली डील करेंगे ताकि हम एग्जाम के लिए क्वाइट नॉलेजेबल हो कि इन आंसर्स को जो है इजीली हैंडल कर सके। नाउ अब हम भक्ति मूवमेंट को डील कर रहे हैं तो हमें ये समझने की जरूरत है कि आखिर भक्ति मूवमेंट है क्या। बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि आखिर भक्ति से हम क्या समझते हैं और मूवमेंट से क्या समझते हैं। इन दोनों टर्म्स को हम सेग्रीगेट करते हैं और समझते हैं कि आखिर ये भक्ति मूवमेंट है क्या। तो इनको हम दो पार्ट में सेग्रीगेट करते हैं, एक भक्ति, दूसरा मूवमेंट। भक्ति टर्म से आप क्या समझते हैं? हम डेली लाइफ में अपने बहुत ही you know easier way में जो है भक्ति भक्ति टर्म यूज करते हैं। तो भक्ति टर्म जो है एक संस्कृत टर्म है भज, उससे लिया गया है। भज का नाम होता, भज का मतलब होता है किसी का नाम लेना, नाम जपना, राइट, उसको भजना, नाम को भजना, उसी से जो है भक्ति यू नो टर्म जो है डिराइव किया गया है। अब यहाँ इस मूवमेंट से रिलेटेड किसी का नाम इसलिए जपना क्योंकि आप उसके प्रति आस्था रखते हैं, आपका बिलीफ है, आप राम राम बोलते हैं, अल्लाह बोलते हैं, वाहे गुरु बोलते हैं या जीसस बोलते हैं, किसी का भी नाम ले रहे हैं। क्यों ले रहे हैं? क्योंकि आपकी डिवोशन है, आपकी आस्था है अपने ईश्वर या अपने भगवान के प्रति। तो भक्ति का मतलब होता है डिवोशन टू गॉड, राइट, ईश्वर के प्रति आस्था। तो अगर हम भक्ति मूवमेंट की स्पेसिफिक सिर्फ इसी पे फोकस करें तो ईश्वर के प्रति आखिर आस्था क्यों होनी चाहिए, why there needs to be devotion towards God. तो भक्ति ऐसा कॉन्सेप्ट इनिशियली जो है भगवत गीता में डिस्क्राइब किया गया था, राइट। और भगवत गीता में भक्ति टर्म को जो है मोक्ष के लिए यूज किया गया था कि अगर आप भक्ति करेंगे, ईश्वर के प्रति आस्था रखेंगे तो आपको मोक्ष मिलेगा। और मोक्ष क्या होता है? मोक्ष का मतलब होता है कि free from the cycle of birth and death, right. मृत्यु और जीवन से जो है इसकी साइकिल, इसके जीवन चक्र से अगर आपको मुक्ति मिले उसी को जो मोक्ष बोलते हैं। और तो भगवत गीता में तीन मार्ग बताए गए थे मोक्ष की प्राप्ति के लिए। एक था आपका कर्म, कर्म के रास्ते से जो है आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। दूसरा आपको जो है ज्ञान का मार्ग बताया गया था कि ज्ञान के मार्ग से आपको जो है मोक्ष मिल सकता है। और तीसरा जो है भक्ति का मार्ग बताया गया था, राइट, कि भक्ति के रास्ते से जो है, भक्ति के माध्यम से जो है आप ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, राइट। तो एक you know भग, भगवत गीता एक रिच ट्रिटीज है, एक बहुत ही बेहतरीन कंपाइलेशन है हमारे you know religious commentaries का, जिसमें इंडिविजुअल के जो हम एज एन इंडिविजुअल हमारे बहुत सारे प्रॉब्लम्स होते हैं जो हम डेली लाइफ में फिलोसॉफिकल क्वेश्चंस होते हैं, उनका सॉल्यूशन जो है भगवत गीता में दिया गया था। तो भगवत गीता ने जो है मोक्ष के मार्ग के लिए ये तीन प्रोसेसेस बताए थे, कर्म, ज्ञान और भक्ति। फॉर द टाइम बीइंग हम इस टॉपिक को शुरू करने से पहले सिर्फ अभी कर्म और ज्ञान पे फोकस करते हैं, भक्ति पे हम बाद में आएंगे, राइट। और इस चीज को समझने से पहले हम थोड़ा जो है डेढ़ हजार सालों पहले जो है या हजारों सालों पहले जो है वैदिक सोसाइटी में जाते हैं कि वैदिक सोसाइटी में सोसाइटी का डेवलपमेंट कब हुआ। वैदिक सोसाइटी से हम क्या समझते हैं, वो टाइम पीरियड जब वेदों का कंपाइलेशन किया गया था, यानी कि ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद जैसे रिच कंपाइलेशंस बनाए गए। हमारे ऋषि मुनियों ने इन वेदों का जो है कंपाइलेशन किया और इन वेदों में जो है हमारे डेली लाइफ से रिलेटेड, ईश्वर से रिलेटेड बहुत सारी you know road map दिया गया था। तो हम अगर सिर्फ तो हम सिर्फ वैदिक टाइम पीरियड की जब बात करें तो ये दो पार्टेड में सेग्रीगेटेड है। एक है आपका अर्ली वैदिक पीरियड और दूसरा जो है आपका लेटर वैदिक पीरियड। अर्ली वैदिक पीरियड में जो है ऋग्वेद का कंपाइलेशन किया गया था और इस टाइम पे सोसाइटी क्वाइट फ्लेक्सिबल थी। विमेन जो है इनका एक्टिव पार्टिसिपेशन था सोसाइटी में। बियॉन्ड that एक इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस ऋग्वेदिक टाइम, अर्ली वैदिक टाइम पीरियड पे होती है, वो होती है वर्णा सिस्टम। और इस वर्णा सिस्टम में जो इंडिविजुअल्स थे, राइट, अपने प्रोफेशन के हिसाब से उनको चार पार्ट में डिवाइड किया गया था। यानी कि जो भी वो जॉब कर रहे थे, जो भी नौकरी कर रहे थे, जो भी काम पेशा उनका था, उसके हिसाब से जो इस वर्णा सिस्टम में जो है उनको क्लासिफाई किया गया, जिसमें पहले थे आपके ब्राह्मण, राइट, दूसरे थे क्षत्रिय, तीसरे थे वैश्य और चौथे थे शूद्र। इनको चार पार्ट में इस वर्णा सिस्टम में डिवाइड किया गया और इनके डिवीजन के पीछे जो रीजन था वो था बेस्ड ऑन their profession. लेकिन जैसे ही सोसाइटी थोड़ी इवॉल्व होती है तो in the later time period हम देखते हैं कि विमेन का जो रोल है सोसाइटी में वो थोड़ा डाउनफॉल हो जाता है, राइट। पहले ऐसी एक्टिविटी थी कि अर्ली वैदिक टाइम पीरियड पे अगर विमेन होती थी या चाइल्ड मैरिज जैसे प्रैक्टिसेस नहीं होते थे, अगर विमेन जो है, औरतें जो है विडो हो जाती थी तो उनका पुनर्विवाह होता था, फिर से उनकी जो रीमैरिज की जाती थी, राइट। लेकिन जब हम लेटर वैदिक पीरियड में जाते हैं तो इनका स्टेटस जो है you know थोड़ा नीचे चला जाता है और ये वर्णा सिस्टम जो प्रोफेशन के बिहाफ पे बेस्ड था, इसमें एक रिजिडिटी आ जाती है। अर्ली टाइम पीरियड में आप देखते हैं कि एक ही परिवार में चारों स्टेजेस में थे, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट प्रोफेशन के लोग जो है रहते थे, राइट, और उनके पास एक फ्लेक्सिबिलिटी थी, कुछ रिजिडिटी नहीं थी। लेकिन बाद में यही वर्णा सिस्टम रिजिड होके कास्ट सिस्टम में तब्दील हो जाता है। और उसका डीमेरिट ये है कि ये जो सोसाइटी थी ब्राह्मण और क्षत्रिय के नेक्सस से इन्हीं का एब्सोल्यूट डोमिनेशन था। जो नीचे के दो वर्ग थे वैश्य और शूद्र, इनका जो है स्टेटस इतना कुछ अच्छा इस you know later part of the Vedic society में नहीं था। जो आपके वैश्य थे वो ट्रेडिंग कम्युनिटी थी, इनका काम था जो है टैक्सेस पे करना। ब्राह्मण और क्षत्रिय के भी ऊपर जो है कोई ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी। ब्राह्मण का काम था नॉलेज डिसेमिनेट करना, क्षत्रिय का काम था लॉ एंड ऑर्डर या लोगों की प्रोटेक्शन करना, और वैश्य जो होता, होता था वो ट्रेडिंग करके जो आप टैक्सेस जो है इन दो सुपीरियर जो कम्युनिटीज हैं उनको टैक्सेस पे करता था। और शूद्र जो था सबसे एबिस्मल कंडीशन में था, सबसे खराब स्थिति जो है लेटर वैदिक टाइम पीरियड पे शूद्र की थी। तो आखिर हम ये टॉपिक डील क्यों कर रहे हैं? एस डिस्कस की हम भगवत गीता में भग, मोक्ष का जो मार्ग बताया गया था वो पहला था कर्म के माध्यम से या ज्ञान के माध्यम से आप मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं, राइट। लेकिन later Vedic part of the society में जो है ऐसा होता है कि जो ब्राह्मण और क्षत्रिय हैं इनका एब्सोल्यूट डोमिनेशन है, यानी कि जो वेदों वेद लिखे गए थे वो यही ऊपर के जो सोसाइटी के मेंबर्स थे उन्हीं को जो वेदों का जो एसेसिबिलिटी थी शूद्र को टोटली डिनाई कर दिया गया था कि आप वेद पढ़ नहीं सकते, राइट। एंड बिसाइड्स that अगर यज्ञ और पूजा कर्म कर्म का मार्ग ऐसा डिफाइन किया गया है कि आप ईश्वर को तभी आ, पा सकते हैं, कर्म के थ्रू पा सकते हैं जब आप यज्ञ करें, पूजा पाठ करें, सैक्रिफाइशियल प्रैक्टिसेस करें। तो ये कर्म का एक you know further एक मेथोडोलॉजी डिवाइस की गई थी जिसके थ्रू आप जो है मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। लेकिन कर्म के मार्ग पे जो है शूद्र का तो कोई एसेस ही नहीं था। ज्ञान के मार्ग पे अगर वेदों की बात की जाए तो टोटली जो शूद्र को डिनाई कर दिया गया था, और जो वेद लिखे भी गए थे वो in the language of Sanskrit लिखे गए थे, जो कि आम लोगों की you know बोलचाल की भाषा नहीं थी। जैसे आज के टाइम पे हम इंग्लिश में बातें करते हैं, English is a language of rich elitist, तो उस टाइम पे संस्कृत एक एलिटिस्ट लैंग्वेज होती थी। तो जो नीचे तबके का सोसाइटी था उसके पास एसेसिबिलिटी नहीं थी कि वो ज्ञान के मार्ग से या कर्म के मार्ग से जो है ईश्वर को पा सके या you know मोक्ष पा सके। तो सोसाइटी में एक एक्सक्लूसिविटी बनती है। ये शूद्र या विमेन जो भी है, एक बहुत बड़ा तबका जो है उस समय की वैदिक सोसाइटी का जो हिस्सा है वो इन चीजों से एक्सक्लूड हो जाता है और उसके माइंड में एक क्वेश्चन मार्क लगता है कि हमारे पास हम कैसे ईश्वर को पा सकते हैं, ईश्वर हमारे लिए है या नहीं है, ये सिर्फ ब्राह्मण और क्षत्रिय के लिए शायद हो सकता है। तो ये दो रास्ते तो जो थे vast member of the society के लिए जो है खत्म हो चुके थे। तीसरा रास्ता बचता है भक्ति, और इसी टॉपिक से हम डील करने जा रहे हैं कि भक्ति थ्रू डिवोशन ऑफ गॉड ही आप जो है मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं या ईश्वर से अपना कोरिलेशन बिल्डअप कर सकते हैं। और उस समय भी जो रिजिडिटी थी, जो सोसाइटी में रिजिडिटी थी, वैदिक सोसाइटी में यज्ञ जैसे प्रोसीजर को डिफाइन किया गया कि आप यज्ञ करेंगे, यज्ञ में आहुति देंगे, सैक्रिफाइसेस देंगे, बलि चढ़ाएंगे, तो आप ईश्वर के थ्रू संबंध बना सकते हैं या उनके थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। और इन यज्ञ को करने के लिए भी प्रीस्ट की जरूरत होती थी, एक ब्राह्मण, एक पुजारी होता था जो आपकी यज्ञ पूजा पाठ को करता था। तो जो नीचे तबके का वर्ग है, जो पुअर है, जो शूद्र है, वो ये समझने लगा कि आखिर हमारे पास तो खाने के लिए भी नहीं है, और पूजा पाठ और इन चीजों में सैक्रिफाइसेस करे, और क्योंकि एक अनटचेबिलिटी का कंसेप्ट डेवलप हुआ तो ये भक्ति का भी जो कंसेप्ट है उनके लिए इनएसेसिबल हो गया। तो हुआ क्या, हमारे सोसाइटी में एक एक्सक्लूसिविटी बन गई, एक समाज में जो है विभाजन सा क्रिएट हो गया, जिसमें ब्राह्मण क्षत्रिय का डोमिनेशन हो गया, वैश्य जो है इंटरमीडिएट है और शूद्र तो टोटली एक्सक्लूड हो गया। तो अपने आप को जो है एक वननेस की भावना, एक यूनिटी की भावना जो है उस समय वैदिक सोसाइटी में you know difference create होने लगा। आप एज्यूम करो कि आप एक परिवार में रह रहे हो, तीन लोगों, तीन लोग कुछ आपस में बात कर रहे हैं, फैमिली के इंपॉर्टेंट डिसीजन ले रहे हैं, और चौथे आदमी को एक्सक्लूड कर दिया जाए, उस डिसीजन में नहीं रखा जाए, तो उसके ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ेगा, क्या साइकोलॉजिकल इंपैक्ट पड़ेगा, वो उस परिवार का अपने आप को हिस्सा समझेगा या नहीं समझेगा। तो इसी बिहाफ पे जो है सोसाइटी में एक्सक्लूसिविटी शुरू होती है। एक शूद्र जैसा जो वास्ट, you know, एक vast majority of the section of society वो एक्सक्लूड हो जाता है, राइट। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि आखिर फर्दर हम अभी ये देखेंगे कि भक्ति मूवमेंट इनकी एक्सक्लूसिव, एक्सक्लूसिविटी से सोसाइटी पे क्या इंपैक्ट पड़ा। फॉर द टाइम बीइंग अभी ये देखते हैं कि भक्ति का पर्पस था डिवोशन टू गॉड और उसका पर्पस था मोक्ष। लेकिन लोगों में क्वेश्चन मार्क था कि आखिर हम भ-, ईश्वर के प्रति आस्था रख रहे हैं, लेकिन आखिर ईश्वर है कौन, दिखता कैसा है, how does God appear, क्या कोई उसका रूप है या वो निराकार है, बिना किसी रूप का है। तो फर्दर जो भक्ति मूवमेंट हम पढ़ेंगे तो इसी इंटरप्रिटेशन पे जो पर्सनालिटीज हैं, जो भी भक्ति मूवमेंट से रिलेटेड इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज हैं, उन्होंने अपनी रिच कमेंट्री दी और इंडिविजुअल और गॉड के बीच में क्या रिलेशन है, ईश्वर कैसा दिखता है, गॉड का क्या रूप है, उसके बिहाफ पे उनकी अलग-अलग कमेंट्रीज थे। कुछ नो, कुछ लोगों ने जो है ईश्वर को जो एब्स्ट्रैक्ट माना कि उसका कोई रूप नहीं है, निराकार है, राइट। वो नि-, अ, तो लेटर जो, अ, पर्सनालिटीज इससे डील करते हैं तो वो निर्गुण भक्ति में आते हैं जिसका कोई रूप नहीं है। फर्दर जैसे आपके सेंट्स हुए गुरु नानक और कबीर जो है निराकार रूप में विश्वास रखते थे कि ईश्वर का कोई रूप नहीं है। और कुछ ऐसे थे जो एंथ्रोमॉर्फिक फॉर्म ऑफ गॉड मानते थे, यानी कि ईश्वर का कुछ रूप है, और उन पर्सनालिटीज को जो है सगुण भक्ति में रखते हैं। फर्दर हम देखेंगे कुछ, अ, सेंट जो है भगवान शिव की आराधना करते हैं, कुछ भगवान विष्णु की आराधना करते हैं, तो वो ईश्वर में एक रूप देखते हैं और इसी बिहाफ पे जो है भक्ति मूवमेंट जो शुरू हुआ, राइट। अब वापस आते हैं इसी भक्ति पे कि शूद्र की एक्सक्लूसिविटी हुई, राइट। लेटर 500 बीसी के अराउंड जो है हम देखेंगे लेटर 500 बीसी के अराउंड हम देखेंगे कि इंडियन लैंडमास पे कुछ इंपॉर्टेंट रिलीजन्स का डेवलपमेंट होता है, जैसे कि बुद्धिज्म और जैनिज्म। बुद्धिज्म और जैनिज्म जैसे नए रिलीजन्स आते हैं, इनकी अपनी इंडिविजुअल फिलोसफीज होती है और ये सोसाइटी के हर एक मेंबर को अपने धर्म में एक्सेप्ट करते हैं। तो जो शूद्र जैसी कैटेगरी या लोअर कास्ट की जो कैटेगरी थी, जो कास्ट की रिजिडिटी की वजह से अपने आप को एक्सक्लूड पा रही थी, उनका जो है एक्सेप्टेंस इन दोनों रिलीजन में आके मिलता है। Besides later part of the Vedic period में जो पहले ईश्वर के प्रति जो हम आस्था रखते थे या डिवोशन रखते थे तो क्वाइट सिंपल था। वैदिक सोसाइटी में पहले हमने नेचर की वर्शिप करते थे, यानी कि प्रकृति के उपासक थे। लेकिन बाद में रिजिडिटी आ जाती, कॉम्प्लेक्स रिचुअल्स आते हैं कि आप यज्ञ करेंगे, बलि देंगे, तभी आप जो है ये जो वर्शिप का मेथोडोलॉजी है या तभी मोक्ष को प्राप्त कर सकते हैं। तो हिंदुइज्म में एक रिजिडिटी आ गई थी, लेकिन वहीं जब हम ध्यान दें बुद्धिज्म और जैनिज्म पे तो ऐसी कुछ रिजिडिटी नहीं थी। इनका कहना था कि आप सिर्फ मेडिटेशन से या प्योरिटी ऑफ कंडक्ट से ही जो है अपना मतलब इंडिविजुअल सॉल्वेशन कर सकते हैं। तो एक तो ये था कि हिंदुइज्म में कॉम्प्लेक्स रिजिडिटी थी, बिसाइड्स that caste system का जो रिजिडिटी थी या इनकी जो डिमेरिट्स थी उनको उस लूप होल को जो है बुद्धिज्म और जैनिज्म जैसे रिलीजन ने जो है फिलअप किया था, राइट। तो बुद्धिज्म और जैनिज्म में जो है इन शूद्र या इन लोअर लोअर जो मेंबर ऑफ द सोसाइटी है उनका एक्सेप्टेंस होने लगा। बिसाइड्स लेटर जो है बुद्धिज्म और जैनिज्म में जो है बहुत सारी फिलोसफीज आती हैं, इनका पैटर्नेज इंपॉर्टेंट किंग्स जो थे, जो उस टाइम पे के इंपॉर्टेंट किंग थे, जैसे चंद्रगुप्त मौर्य हुए, उन्होंने जैनिज्म को एम्ब्रेस किया, अशोक थे जिन्होंने बुद्धिज्म को एक्सेप्ट किया, कनिष्क आते हैं जो बुद्धिज्म को एक्सेप्ट करते हैं। तो इन रिलीजन्स का जो patronage by the rich elitist जो किंग्स थे उनके थ्रू होता है। तो बुद्धिज्म और जैनिज्म का you know बहुत तेजी से प्रोपगेशन होता है और वैदिक सोसाइटी या हिंदुइज्म जो है कहीं ना कहीं बैकड्रॉप में चली जाती है। लेटर सबसे चैलेंजिंग पार्ट ये होती है कि बुद्धिज्म और जैनिज्म में जो है वेदास की अथॉरिटी को जो है डिनाई कर दिया जाता है। ये टोटली जो है वेदास को नेगेट कर देते हैं, इसकी एक्सेप्टेंस को, जो अब तक की you know vast majority of the society जो वेदास को एक्सेप्ट कर रही थी उनको ये कंसेप्ट दिया जाता है कि वेदा की अथॉरिटी एक्सेप्टेबल नहीं है। तो बुद्धिज्म और जैनिज्म से जो है एक इंडियन सोसाइटी में बहुत ही चैलेंज आता है और एक लंबे टाइम पीरियड तक जो है हिंदुइज्म जो है एक सबसाइड, एक बैकड्रॉप में चला जाता है। एंड बिसाइड्स that इस्लाम का रोल आता है। अब यू एज you know कि भक्ति मूवमेंट जो है सेवेंथ सेंचुरी सी से शुरू हुई थी, लेकिन उससे पहले ही जो है इंडियन लैंडमार्क्स पे जो है ट्रेडिंग हुआ करती थी। ये southern part of the India है, इस पे अरेबियन पेनिनसुला से जो है ट्रेड करने के लिए वहां के इंडिविजुअल्स आते थे। और इसी टाइम पीरियड पे जो इस्लाम का बर्थ होता है, इसी टाइम पीरियड पे जो इस्लाम का बर्थ होता है, तो जो अरेबियन पेनिनसुला में पहले ट्राइबल्स ऐसे कबीली कबीली लोग रहते थे, कबीलाई लोग रहते थे, लेकिन जैसे ही इस्लाम का डेवलपमेंट अरेबियन पेनिनसुला में होता है और इस्लाम को एक्सेप्ट करते हैं, तो अपनी आइडियोलॉजी को आके जब यहाँ ट्रेडिंग के लिए आते थे ये ट्रेडर्स, तो इन पार्ट में आके कुछ टाइम पीरियड के लिए रखते थे और यहाँ की जो लोकल पॉपुलेशन थी उनसे जो है इस्लाम के बारे में आइडियाज को एक्सचेंज करते थे कि इस्लाम में वननेस ऑफ गॉड पे बिलीव किया जाता है, कि इस्लाम में जो है एक ही ईश्वर है, एक ही गॉड है। एंड बिसाइड्स दैट इस्लाम में कोई भी कास्ट सिस्टम जैसा प्रैक्टिस नहीं है, यानी कि सभी बराबर हैं। There is unity of God, एक ही गॉड है, और कास्ट सिस्टम जैसी कोई भी प्रैक्टिसेस इस्लाम में नहीं है। और ये आइडिया आके ये जो है इस पार्ट ऑफ द इंडियन सबकॉन्टिनेंट में जो इस आइडिया को डिसेमिनेट करते हैं। तो यहाँ पे जो हमारी सोसाइटी थी जो उस समय कास्ट सिस्टम की रिजिडिटी से सफर कर रही थी, एक कंफ्यूजन था उनके माइंड में कि उनके और ईश्वर के बीच में कुछ संबंध हो सकता है या नहीं हो सकता, ईश्वर है या नहीं है। इन सारे लूपहोल्स को ध्यान में रखते हुए उनके प्रति जो है इस्लाम के लिए एक रिस्पेक्ट हुई और इस्लाम का एक्सेप्टेंस उनके माइंड में शुरू हो गया, और that led to the conversion of majority of the Hindus in the southern part of the Indians. ये एक प्रैक्टिस था अराउंड सेवन टू एट सेंचुरी सी के अराउंड। बियॉन्ड दैट अगर आप हिस्ट्री पढ़ेंगे तो 1191 और 92 में जो बैटल ऑफ टेरेन होता है, यानी कि इस्लामिक इन्वेजन जो इंडियन लैंडमास पे होता है और टर्किश रूल का एस्टेब्लिशमेंट इंडियन सबकॉन्टिनेंट पे होता है, और जो ब्राह्मण और क्षत्रिय का डोमिनेशन था, एब्सोल्यूट डोमिनेशन, वो कहीं ना कहीं डिसमेंटल होता है। फ्यूडलिज्म वाला जो सोसाइटी थी जो गांव में रहती थी, खेती बाड़ी होती थी, वो डिसमेंटल होती है। एंड बियॉन्ड दैट क्योंकि इस्लामिक इन्वेजन इंडियन सबकॉन्टिनेंट पे होते हैं तो बहुत सारे मंदिर तोड़े जाते हैं, लोगों को फोर्सफुली कन्वर्ट किया जाता है, जिससे कि यू नो यहाँ की सोसाइटी में एक पेन सा होता है कि उनके रिलीजन को चैलेंज किया जा रहा है, लोगों में यूनिटी नहीं है। ये सारे फैक्टर्स जो है मिलके एक सूटेबल बैकग्राउंड डेवलप करते हैं, जिसकी वजह से जो है भक्ति मूवमेंट शुरू होता है। नाउ अब तक हमने देख लिया कि भक्ति मूवमेंट के डेवलपमेंट से पहले क्या फैक्टर्स इंडियन सोसाइटी में प्रिवेल हो रहे थे, क्या लूपहोल्स और गैप्स थे, क्या लोगों के बीच में इंडिविजुअल क्वेश्चन मार्क थे या फिलोसॉफिकल क्वेश्चन मार्क थे related to their relation with the God, their relationship with the God, यानी कि ईश्वर और उनके बीच में क्या संबंध है। इन सारे चीजों को लेके इंडियन सोसाइटी में एक हजारों सालों तक एक क्वेश्चन मार्क डेवलप हुआ। लेकिन फर्दर जो है इसी इशू को ध्यान में रखते हुए भक्ति मूवमेंट का डेवलपमेंट होता है। तो फर्दर हम देखते हैं कि इसकी ज्योग्राफिकल बिगिनिंग कहाँ से शुरू होती है, आखिर भक्ति मूवमेंट शुरू कहाँ से होता है इंडियन लैंड मास पे। एंड बिसाइड्स that ये भक्ति मूवमेंट इनिशियली जो है रिलीजियस रिवाइवलिज्म की तरह देखा जाता है, यानी कि धर्म पुनर्जागरण की तरफ। उन लोगों में जिनमें जो है धर्म के प्रति आस्था खत्म होते जा रही थी, एक vast majority of the society जो धर्म के लग्जरीज या उनके बेनिफिट या जो भी उनके इंडिविजुअल क्वेश्चन मार्क से उनको डिनाई कर दिया गया था, तो उनके क्वेश्चन मार्क को ध्यान में रखते हुए कैसे रिलीजियस रिवाइवलिज्म होता है, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज या सेंट्स थे जिन्होंने जो है उन सारी लैकुनास या इविल प्रैक्टिसेस को सप्रेस किया और हिंदुइज्म को एक नए पर्सपेक्टिव से सोसाइटी के सामने जो है रखा। तो इसकी डेवलपमेंट इनिशियली जो है southern part of the India में बिगिन होती है and more specific in the seventh century C. Seventh century C में इंपॉर्टेंट सेंट्स होते हैं सेवेंथ सेंचुरी और एट्थ सेंचुरी सी में, जिन्हें अलवार और नैनार सेंट्स बोलते हैं। इनके थ्रू जो है भक्ति मूवमेंट की शुरुआत होती है in the southern part of the India. अब ये अलवार और नैनार्स है कौन? अलवार जनरली वो सेंट थे जो भगवान विष्णु की जो है पूजा या उनकी वर्शिप किया करते थे, एंड नैनार्स वो थे जो भगवान शिव की आराधना किया करते थे। अब नैनार्स को अगर इजी लैंग्वेज आपको समझना है किसकी आराधना की आ, करते थे, तो यू, you know कि भगवान शिव की तीन आंखें थी, तीन नयन थे उनके। तो जो नयनार्स हैं वो भगवान शिव की पूरा आ, आ, पूजा करते थे, उनकी वर्शिप करते थे, तो अलवार जो भगवान विष्णु की करते थे। तो southern part of the India में इन सेंट्स का जो है डेवलपमेंट होता है। एंड प्रीवियसली मैंने डिस्कस किया गया था, किया था कि जो उस समय संस्कृत जो थी लैंग्वेज ऑफ एलिटिस्ट थी, रिच जो privilege members of the society थे वो संस्कृत का यूज किया करते थे। नॉलेज का जो डिसेमिनेशन होता था वो संस्कृत में होता था, यानी कि आम लोगों के लिए समझना जो भी वेदों में लिखा है या उपनिषद में लिखा है उनको समझना बहुत ही मुश्किल था, राइट। तो एक तरह एक ये लैंग्वेज एक बहुत बड़ा बैरियर था। उस बैरियर को खत्म करने के लिए अलवार और नैनार से in southern part of the India में ये भजन कीर्तन किया करते थे। और भजन कीर्तन किस लैंग्वेज में करते थे? जो वहाँ की लोकल लैंग्वेज होती थी, लोकल डायलेक्ट होती थी, उसके थ्रू जो है लोगों में जो है you know worship किया करते थे या भजन कीर्तन किया करते थे, जिससे लोगों में एक अवेयरनेस पैदा हुई, ईश्वर के प्रति जाने लगे, धर्म के प्रति जाने लगे, उनके बीच में एक कल्चरल यूनिटी क्रिएट हुई। तो अलवार और नैनार्स के बारे में हम देखेंगे कि इनके थ्रू जो है भक्ति मूवमेंट शुरू होता है, लोगों में कॉन्शियसनेस डेवलप होती है, एक हिंदुइज्म का रिवाइवलिज्म होता है, लोगों में एक अवेयरनेस होती है, क्यूरियोसिटी डेवलप होती है regarding religion, regarding God. And जब हम ये अलवार और नैनार्स को देख लेंगे तो लेटर हम देखेंगे कि, कि एट्थ सेंचुरी में एक इंपॉर्टेंट सेंट आते हैं जिनको हम आदि शंकराचार्य बोलते हैं।
इनका बर्थ जो है केरला में होता है। ऑल्दो आदि शंकराचार्य को डायरेक्टली एक भक्ति सेंट नहीं बोलते हैं, राइट, इनकी जो भी आदि शंकराचार्य का ऐसा रिच कंट्रीब्यूशन भक्ति की तरफ नहीं है, लेकिन इन्होंने जो भी काम किए, जो भी कंपाइलेशन किए, उनका इनडायरेक्ट इफेक्ट जो है Indian society at a large पे हुआ। जैसे हम देखेंगे कि आदि शंकराचार्य ने इंडिया ऐसा लैंडमार्क पे इंडिया के चारों दिशाओं में जो मठ का एस्टैब्लिशमेंट किया, जैसे बद्रीनाथ उत्तराखंड में, श्रृंगेरी कर्नाटका में, पुरी ओडिशा पुरी में एक मठ का एस्टैब्लिशमेंट किया, और western part of the region Gujarat में जो है द्वारका में जो है मठ का एस्टेब्लिशमेंट किया, जिससे लोगों के बीच में जो है रिलीजन के प्रति कॉन्शियसनेस डेवलप हुई। बिसाइड्स that आदि शंकराचार्य ने कुछ फिलोसॉफिकल डेवलपमेंट दी, कुछ थ्योरीज दी। उपनिषद को पढ़ने के बाद उन्होंने डिफाइन किया कि ईश्वर क्या है, लोगों का रिलेशन ईश्वर के थ्रू कैसा है, और अगर इंडिविजुअल सॉल्वेशन या मोक्ष की प्राप्ति करना चाहता है तो क्या रोड मैप होगा जिससे जो है आप जो है मोक्ष पा सकते हैं। और आदि शंकराचार्य ने जो रिजिडिटी थी, जो एक प्रीस्ट की रिक्वायरमेंट थी सैक्रिफाइसेस के लिए, ईश्वर और व्यक्ति के बीच में एक जो प्रीस्ट की रिक्वायरमेंट थी उसको डिनाई किया। उन्होंने ज्ञान का मार्ग बताया you know ईश्वर को समझने के लिए या मोक्ष की प्राप्ति के लिए। तो इन्होंने एक क्लास डिसमेंटलाइजेशन किया, जो रिजिडिटी थी कास्ट सिस्टम को उसको कहीं ना कहीं तोड़ा। तो इनकी फिलॉसफी जो है इनडायरेक्टली भक्ति मूवमेंट को कंट्रीब्यूट करती है। लेटर हम सेंट्स लाइक रामानुजाचार्य को देखेंगे जो तो कि तमिलनाडु में, फिर हम जो है माधवाचार्य के बारे में पढ़ेंगे, and subsequently Vallabhacharya along with Nimbarkacharya जैसे इंपॉर्टेंट सेंट जो है इनका कंट्रीब्यूशन भक्ति मूवमेंट के लिए southern part of the India में है। इन्होंने अपनी इंडिविजुअल फिलोसफीज दी, अपनी अपनी प्रोक्रिएशन की, कुछ कुछ रिच कमेंट्रीज दी जो हमारे रिलीजियस बुक हैं, जैसे भगवत भगवत गीता, ब्रह्म सूत्र, उपनिषद, इस पर रिच कमेंट्रीज दी और लोगों को बताया कि ईश्वर क्या है और ईश्वर के प्रति हमारा संबंध क्या है। तो इससे एक इशू एराइज हुआ कि लोगों में जो कॉन्शियसनेस है, जो ज्ञान का मार्ग था या भक्ति कैसे ईश्वर के साथ संबंध क्रिएट कर सकते हैं, इन सेंट्स के कंट्रीब्यूशन के थ्रू जो है लोगों में एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है, एक अवेयरनेस, एक कॉन्शियसनेस डेवलप होती है, जो कि हिंदुइज्म के रिवाइवल रिवाइवलिज्म या भक्ति के रिवाइवलिज्म से शुरू होता है। लेटर जो है southern part of the India से जो है ये भक्ति मूवमेंट ट्रांसफर होके स्टेट्स लाइक कर्नाटका और महाराष्ट्र में जाता है, और इन कर्नाटका और महाराष्ट्र में इंपॉर्टेंट स्टेट्स हम डील करेंगे, जैसे कि बसवना है जो कि लिंगायत या भगवान शिव की जो है पूजा करते थे, एक लिंगायत आज के कंटेम्प्रेरी टाइम पीरियड में आप देख रहे हो कि कर्नाटका में डिमांड कर रहे हैं कि उनको जो है हिंदुइज्म से अलग रखा जाए, अलग रिलीजन की तरह कंसिडर किया जाए। तो इसकी you know beginning जो है यही आपकी southern part of the India का जो स्टेट है कर्नाटका, वहाँ से शुरू होती है। तो हम यहाँ देखेंगे कि भक्ति मूवमेंट तमिलनाडु, केरला और आंध्र प्रदेश से you know transfer होकर महाराष्ट्र, कर्नाटका और महाराष्ट्र में जाता है। और महाराष्ट्र में हम कुछ इंपॉर्टेंट सेंट्स को डील करेंगे, जैसे कि ज्ञान ज्ञानदेव, नामदेव, एकनाथ, तुकाराम, इन सारे सेंट्स को जो है हम सब्सिक्वेंट पार्ट में मोर इन डिटेल देखेंगे कि इन्होंने भक्ति मूवमेंट में क्या-क्या कंट्रीब्यूशन दिए। यहाँ के जो लोग थे महाराष्ट्र में, विठोबा को जो है वर्शिप करते थे। विठोबा जो होते थे भगवान विष्णु का एक रूप माना जाते थे। तो इन लोगों में विष्णु के प्रति you know belief था। और एक और इंपॉर्टेंट पर्सपेक्टिव ये कि इन्होंने भी जो है लोकल लैंग्वेज का यूज किया, यानी कि मराठी में जो है जो भी इंपॉर्टेंट बुक्स थी जैसे भगवत गीता, इनका जो कन्वर you know translation किसी मराठी लैंग्वेज में किया, जिससे लोगों के पास एसेसिबिलिटी डेवलप हुई, लोगों में अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई ईश्वर के प्रति, रिलीजन के प्रति, और अपना संबंध भगवान के साथ कैसा हो, ये सारी चीज़ों की जब अंडरस्टैंडिंग इन रीजन्स में डेवलप हुई तो एक भक्ति से रिलेटेड कॉन्शियसनेस हुई। तो हम अब इन फर्दर पार्ट इन सेंट्स को इन डिटेल डील करेंगे एंड लेटर देखेंगे कि कर्नाटका और महाराष्ट्र से फर्दर ये जो भक्ति मूवमेंट जो है डेसिमिनेट होकर northern part of the India, more specific in fifteen century जो ट्रांसफर होता है, जिसमें हम इंपॉर्टेंट सेंट्स लाइक रामानंद को देखेंगे कि उन्होंने जो है आ, कैसे भक्ति मूवमेंट को जो इंटरप्रेट किया या रिवाइव किया। ये भक्ति मूवमेंट इनिशियली रिलीजियस पर्सपेक्टिव से शुरू हुआ था, लेकिन बाद में अराउंड फिफ्टीन सेंचुरी हम देखेंगे कि कैसे ये सोशियो रिलीजियस मूवमेंट हो जाता है, यानी कि धर्म के साथ साथ समाज को भी रेक्टिफाई या प्यूरिफाई करने की बात की जाती है, कास्ट सिस्टम जैसे प्रैक्टिसेस को खत्म करने की बात की जाती है, यूनिटी इन गॉड पे बिलीव रखा जाता है। पहले जैसे बहुत सारे धर्म, बहुत, बहुत सारे भगवानों पे एम्फेसिस था, लेकिन लेटर भक्ति मूवमेंट पे ये देखा जाता है कि यूनिटी ऑफ गॉड पे फोकस किया जा रहा है, कास्ट सिस्टम को खत्म करने की बात की जाती है। और ये सेंट जो northern part of the India में थे, ये भी लोकल लैंग्वेजेस का यूज करते हैं। तुलसीदास के बारे में आपने पढ़ा होगा, कबीर के दोहे आपने पढ़े होंगे, सूरदास के बारे में आपने पढ़ा होगा। इन लोगों ने जो है लोकल लैंग्वेज में लोगों को ईश्वर और उनके संबंध के बारे में बताया लोकल लैंग्वेज में, तो लोगों का एक एसोसिएशन क्रिएट हुआ। और जो नीचे तबके का नीचे लेवल की जो सोसाइटी के जो मेंबर्स थे, यानी कास्ट सिस्टम में जिनका स्थान नीचे था, उनको भी वननेस की भावना हुई। क्यों? क्योंकि इनका एक्सेप्टेंस इन भक्ति सेंट्स के थ्रू हुआ। तो हम देखेंगे कि in the states of Gujarat important bhakti saints like Daddu Dayal. Rajasthan में हम देखेंगे तो एक लेडी भक्ति सेंट है मीराबाई, जो कि राणा सांगा की बहू है, उनका रिच कंट्रीब्यूशन भक्ति मूवमेंट के लिए क्या है। In the state of Punjab हम गुरु नानक जी को देखेंगे जो निराकार भक्ति पे एम्फसाइज करते हैं, वननेस ऑफ गॉड पे बिलीव रखते हैं। हमेशा एक डिबेट होता है कि हिंदूज जो है आइडल वर्शिप है, मूर्ति की पूजा करते हैं, लेकिन हम जब इन फिलोसफी से, इन भक्ति सेंट्स के फिलोसफर्स को जो पढ़ेंगे या इनकी पर्सनैलिटीज को पढ़ेंगे तो देखेंगे कैसे सिर्फ आइडियल वर्शिप पे ही नहीं, बियॉन्ड आइडियल वर्शिप भी एम्फेसिस हिंदुइज्म या हिंदू ऐसे भक्ति मूवमेंट पे किया गया है। तो in the states of Punjab हम गुरु नानक जी को पढ़ेंगे। Beyond that in the eastern part of the India in the fifteen century Shankar Dev को पढ़ेंगे जो कि आशा आ, आसाम में थे और उन्होंने रिच अपनी भगव यू नो भक्ति मूवमेंट के लिए क्या क्या रिच कंट्रीब्यूशन दिए। बिसाइड बियॉन्ड दैट आप वेस्ट बंगाल में जब आएंगे तो चैतन्य महाप्रभु के बारे में पढ़ेंगे कि उन्होंने जो है भक्ति मूवमेंट का कैसे रिच कंट्रीब्यूशन दिया। तो यू कैन सी कि southern part of the India से जो भक्ति मूवमेंट शुरू होकर कर्नाटका महाराष्ट्र में जाता है and in the later part ये northern part of the India में जाता है। और इसकी पीक जो है, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि भक्ति मूवमेंट पीक कब हुई थी, तो अराउंड 15 टू 17 सेंचुरी बहुत सारे ऐसे भक्ति सेंट पर्सनैलिटीज थे जिन्होंने जो है इस भक्ति मूवमेंट को और स्ट्रेंथन किया और रिवाइव किया, सोसाइटी में एक कॉन्शियसनेस डेवलप की, राइट। लाइक फिफ्टीन सेंचुरी में आपके तुलसीदास और कबीरदास थे, सिक्सटीन सेंचुरी में आप वल्लभाचार्य और रविदास को देखेंगे। सिमिलरली शंकर शंकर देव को in the eastern part of the India, more specific in Assam में देखेंगे कि इन लोगों ने जो है भक्ति मूवमेंट को और स्ट्रेंथन और रिवाइव किया, सोसाइटी में यूनिटी पे एम्फेसिस किया, राइट, कास्ट सिस्टम को खत्म करने की बात की। तो इसका इंपैक्ट ओवरऑल इंडियन सोसाइटी पे ये पड़ा कि लोगों में यूनिटी क्रिएट हुई, कल्चरल एक्सचेंज हुआ, राइट। जो एक सेपरेशन था, एक गैप था, लैंग्वेज बैरियर था, उसको इन लोगों ने इजी लैंग्वेज में यूज करके जो है यू नो लोगों के बीच में एक यूनिटी क्रिएट की। एंड बियॉन्ड दैट, क्योंकि सेंट्स थ्रू आउट इंडिया जो मूव कर रहे थे तो पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट पे धर्म का प्रचार प्रसार हुआ, लोगों के प्रति यू नो आस्था बढ़ी। जो चैलेंजेस बुद्धिज्म, जैनिज्म या इस्लाम की वजह से आ रहे थे, उनको जो है उनका सॉल्यूशन जो है इन भक्ति मूवमेंट की इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज के थ्रू जो है उनका सॉल्यूशन मिला, राइट। तो ओवरऑल इम्पैक्ट सोसाइटी पे इस भक्ति मूवमेंट का क्या पड़ा कि समाज में जो है इक्वालिटी डेवलप हुई। जो नीचे का लोअर कास्ट के लोग थे जिनको वेदास से डिनाई कर दिया गया था, उनको ये लगता था कि ईश्वर के थ्रू अगर उनको कुछ कोरिलेट करना है तो यज्ञ और पूजा के थ्रू जो है ही किया जा सकता है। तो ये जो भक्ति सेंट्स इन, इन लोगों ने जो अपनी कमेंट्रीज दी, जो अपनी नॉलेज सोसाइटी में दी, उनके उन, उसके थ्रू इन जो लोअर कास्ट के लोगों को ये अवेयरनेस हुई कि हम भी जो है मेन स्ट्रीम रिलीजन फिलोसफीज में आ सकते हैं, हम ईश्वर के थ्रू जो है अपना डायरेक्ट रिलेशन इस्टेब्लिश कर सकते हैं, और फिर समाज में एक इक्वालिटी की भावना इनके बीच में डेवलप हुई। तो इस भक्ति मूवमेंट का एक इम्पैक्ट ये भी था कि सोशल इक्वालिटी हुई। बिसाइड जो अभी डिस्कस किया कि लिंग्विस्टिक्स और कल्चरल बैरियर थे, वो कहीं ना कहीं इन इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज इस भक्ति मूवमेंट के थ्रू जो है गैप जो था वो खत्म हुआ और लोगों में मोर लिंग्विस्टिक्स और कल्चरल यूनिटी हुई। बिसाइड्स क्योंकि वननेस ऑफ गॉड की बात की गई थी, एक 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 ईश्वर बात की बात की गई थी कि एक ही ईश्वर है, ओमकार, ऐसा कुछ डिस्कस किया गया था, तो एक रिलीजियस सिंक्रेटिज्म डेवलप हुआ। ये जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज थी उन्होंने बोला कि ईश्वर एक ही है, भले उस ईश्वर तक पहुंचने के लिए या मोक्ष की प्राप्ति के लिए अलग-अलग मार्ग दिए गए हैं, लेकिन सबका पर्पस सेम है। तो एक यूनिटी की भावना, एक सेकुलरिज्म की भावना जो है इस भक्ति मूवमेंट का इंपैक्ट था, जिसके थ्रू जो है रिलीजियस सिंक्रेटिज्म हुआ।
बियॉन्ड that religion का जो है डेमोक्रेटाइजेशन हुआ। पहले you know ब्राह्मण या क्षत्रिय वर्ग के लिए ही रिलीजन था, lower caste of the society को जो है you know religion का एसेस नहीं था, वेदास का एसेस नहीं था, लेकिन भगवत ये भक्ति मूवमेंट की वजह से जो है अब लोअर कास्ट की सोसाइटी के पास भी इस रिलीजन का एसेस था। तो क्या हुआ, डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ रिलीजन शुरू हुआ। बिसाइड्स और भी रिच कमेंट्रीज लिखी गई थी, ब्रह्मसूत्र, भगवत गीता या उपनिषद में फर्दर एडिशन हुआ। बहुत सारी रिच कंपाइलेशन जैसे कि कबीर दास ने अपनी बीजक में रखा, पोएट्रीज लिखी जो कि लोकल लैंग्वेज में थी और ईश्वर के प्रति थी या सोसाइटी के प्रति थी। तो बहुत सारी लिटरेचर या आर्ट्स का डेवलपमेंट हुआ। और जो पहले से चली आ रही थी रिलीजियस रिलीजी ऑर्थोडॉक्सी या जो भी you know complex rituals, उनको इस भक्ति मूवमेंट ने चैलेंज किया। तो उन्होंने जो रिलीजियस ऑर्थोडॉक्सी को इन पर्सनालिटीज ने थ्रू आउट सेंचुरीज जो चैलेंज किया, राइट। और लोगों के प्रति जो है, लोगों में जो है इस भक्ति मूवमेंट के थ्रू बहुत सारे आइडियाज का डिसेमिनेशन हुआ, लोगों में अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई। पहले ये सब सारे टॉपिक्स जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स होते थे, आज के टाइम पे अगर आप भगवत गीता पढ़ने बैठे तो बहुत ही complex you know philosophical theories है जिनको समझना बहुत ही जरूर you know मुश्किल सा हो जाता है। तो भक्ति मूवमेंट के थ्रू जब ऐसे पर्सनैलिटीज या ऐसे भक्ति सेंट्स आए जो लोगों में ईजियर लैंग्वेज में, ईजियर मेथोडोलॉजी में जब लोगों को समझाया, तो जो भक्ति के आइडियाज थे उनका जो है प्रोपगेशन जो है बहुत ही आसान हो गया, लोगों को समझ में आने लगा। तो भक्ति मूवमेंट इन टोटलिटेरियन जो है एक सोसाइटी में unity, uniformity along with oneness की भावना लेके आई और कहीं ना कहीं ईश्वर में आस्था और मोर स्पेसिफिक हिंदुइज्म या और भी रिलीजन्स के इनके रिवाइवलिज्म के बाद शुरू हुई। जो क्वेश्चन मार्क था, जो हम शुरू में आज भी क्वेश्चन मार्क करते हैं कि हमारी एग्जिस्टेंस क्या है, ईश्वर के साथ हमारा क्या रिलेशन है, ये सारे क्वेश्चंस का जो सोल्यूशन जो है कहीं ना कहीं इस भक्ति मूवमेंट ने दिया था। तो पार्ट वन में हम अभी इतना ही डील करेंगे। सब्सिक्वेंट पार्ट में हम इन इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज जो हमने देखा इनको क्रोनोलॉजी वाइज जो है you know deal करेंगे कि इनकी क्या रिच कंट्रीब्यूशन थी, फैक्चुअल डिटेल लेंगे जिससे कि Prelims की क्वेश्चन जो हम इजीली हैंडल कर सकें। अब तक, अभी तक हमने एक मैक्रो एनालिसिस किया है, एक ओवरऑल व्यू लिया है कि आखिर भक्ति मूवमेंट क्या था, किस बैकग्राउंड में डेवलप हुआ, किन ज्योग्राफिकल लोकेशन से शुरू हुआ, इसका इंपैक्ट क्या था, राइट। तो हम इन भक्ति सेंट्स को वन बाय वन जो है डील करेंगे। पार्ट टू में जो है southern part of the India में जो इंपॉर्टेंट सेंट्स हैं जैसे कि शंकराचार्य, रामानुजाचार्य, माधवाचार्य जैसे सेंट्स को जो है पहले पा-, दूसरे पार्ट में डील करेंगे, इनकी रिच फिलोसफीज देंगे और देखेंगे कि इन्होंने क्या-क्या ऐसी एक्टिविटी की थी जो भक्ति मूवमेंट में एक कंट्रीब्यूशन की तरह रहता है। एंड बियॉन्ड that अभी मैंने डिस्कस किया था कि आदि शंकराचार्य को जो है डायरेक्टली भक्ति सेंट नहीं माना जाता है, रदर इनकी एक्टिविटी या इनकी जो, जो भी इनकी कोर्स ऑफ एक्टिविटी थ्रू आउट इनकी बर्थ लाइफ साइकिल में थी उसकी वजह से जो है एक रिच कंट्रीब्यूशन टू भक्ति मूवमेंट रहा है। तो हम फैक्चुअली देखेंगे कि आखिर इन लोगों ने क्या किया था। बियॉन्ड that Maharashtra के सेंट्स को हम पार्ट थ्री में देखेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट सेंट्स थे कि वारकरी सेक्ट क्या है, किसकी पूजा करते थे, इनका रिलीजियस बिलीफ क्या था, या जो भी इनकी इंडिविजुअल फिलोसफीज क्या थी, तो हम लेटर जो पार्ट थ्री में महाराष्ट्र को डील करेंगे और चौथे पार्ट में हम जो northern part of the India है, जो इंपॉर्टेंट सेंट्स है उनको डील करेंगे, उनकी रिच कम्युनिटीज को डील करेंगे। तो this is all for today's ये पार्ट वन। होप आपको अच्छा लगा होगा, आपकी एनलाइटमेंट थोड़ी बहुत हुई होगी एंड सब्सिक्वेंटली हमारा एफर्ट रहेगा कि सब्सिक्वेंट पार्ट में भी इस टॉपिक से सारे क्वेश्चंस को आप इजीली सॉल्व करें कर सकें, ताकि जो भी रिलेटेड इन्फॉर्मेशन हम आपको इजीली एसेस कर, इजीली जो है आपको प्रोवाइड कर, कर पाए। Till then good bye and all the best.